हाय हेलो नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे इन तीन टॉपिक्स पर। यूपीएससी में जो स्कैम्स हो रहे हैं और एक एक करके नए स्कैम्स उजागर हो रहे हैं। Pooja khedkar controversy और DoPT के रूल्स मेन जो है हम ये डिस्कस करेंगे। DoPT के रूल्स क्या कहते हैं इन आईएएस अधिकारियों को लेकर। तो ऑल राइट, हम आगे कुछ डिस्कस करें। एक जो खबर है अभी अभी निकल कर आई है, जो Pooja khedkar का केस है, तो वहाँ पर उनकी ट्रेनिंग को होल्ड पर डाल दिया गया है और उनको कहा गया है आईएएस एकेडमी में रिपोर्ट करने के लिए। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इससे पहले उनका जो डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम था वो भी होल्ड पर डाल दिया था। अभी तो यहाँ तक तलवार लटक रही है कि कहीं इनको जो है डिस्चार्ज ना कर दिया जाए सर्विसेज से। इन्होंने 2022 में यूपीएससी सिविल सर्विसेज परीक्षा पास की और 821वां रैंक हासिल किया। जो सर्टिफिकेट इन्होंने यूज़ किया इसमें वो था ओबीसी सर्टिफिकेट और जो कोटा यूज़ किया वो था फिजिकली हैंडीकैप्ड कोटा। अभी जो इंक्वायरी हो रही है वो इस बेसिस पे और इनका इस बेसिस पे, ये दोनों बेसिस पे। और मेन तौर पर ये ओबीसी जो सर्टिफिकेट इन्होंने लगाया है ये नॉन क्रीमी लेयर का है। इनके ऊपर आरोप लग रहे हैं कि इन्होंने अपनी पोजीशन का गलत इस्तेमाल किया। पहली बात कि ये अभी प्रोबेशन पे हैं, कंफर्मेशन नहीं हुआ है। तो प्रोबेशन में वैसे भी सुविधाएँ इतनी उपलब्ध नहीं होती हैं जो कंफर्म्ड जो अधिकारी होते हैं उनको उपलब्ध होती हैं। इन्होंने पहली बात तो वो गाड़ी हासिल की, वीआईपी नंबर प्लेट हासिल किया और अपने से सीनियर का ऑफिस भी कब्जा लिया। तो चीज़ें तो बहुत सीरियस हैं। तो इन सिविल सर्वेंट्स को गवर्न करने के लिए प्राइमरीली दो रूल्स पार्लियामेंट ने बनाए हैं। All India services conduct rules 1968 का और दूसरा है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज प्रोबेशन, खास तौर से जो प्रोबेशन में होते हैं कैंडिडेट्स उनके लिए नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी फोर में कानून आया था। तो 1968 का जो कानून है ये मुख्य तौर पर जो एथिक्स है या एथिकल करेक्टर इस पर फोकस करता है। अब अगर इनका जो Pooja khedkar का देखा जाए तो एथिक्स तो पूरी तरीके से गायब हो चुकी है। ज़्यादातर काम इन्होंने अनएथिकल ही किए हैं। अब यूपीएससी एथिक्स का पेपर फोर कराती है। अब एथिक्स, अब जितने केस सामने निकल कर आ रहे हैं ये सभी लोग जो एथिक्स का पेपर पास करके गए हैं, लेकिन इतने सारे लोग अनएथिकल काम भी कर रहे हैं। तो इस एग्ज़ाम की, इस पेपर की क्या वैल्यू नज़र आती है ये इससे साफ पता चलता है। All India services conduct rule का सेक्शन 3 सब सेक्शन 1 कहता है कि every member of service shall at all times maintain absolute integrity.
okay, and devotion to duty and shall do nothing which is unbecoming of a member of the service. अब ये अनबिकमिंग क्या है? अब अनबिकमिंग का मतलब है कि जो भी ऐसा कैंडिडेट होगा वो अपनी पोजीशन का और अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल किसी ऐसे मेंबर को, फैमिली मेंबर को या प्राइवेट किसी अपने जान पहचान वाले को एम्प्लॉयमेंट नहीं देगा ऐसी जगह पर जो एक प्राइवेट एंटिटी है या कोई एनजीओ है। अपनी पोजीशन और इन्फ्लुएंस का गलत इस्तेमाल करके अपने लोगों को सेट करना पोजीशंस में, जो कि सिविल सर्विसेज के तहत आम बात हो गई है अब। तो ये चीज़ ना हो, इसके लिए इस कानून में ये प्रावधान दिया गया है। रूल 11 का सब सेक्शन 1 बोलता है ऑफिसर्स में एक्सेप्ट गिफ्ट्स। अब गिफ्ट्स एक्सेप्ट करने पर जो है क्या नियम है? ये रूल बोलता है कि जो भी ऑफिसर होगा या होगी तो नियर रिलेटिव्स या पर्सनल फ्रेंड्स या जो क्लोज जो लोग हैं उस व्यक्ति के, उन्हीं से इस तरीके के गिफ्ट एक्सेप्ट किए जा सकते हैं जिनसे कोई ऑफिशियल डीलिंग्स ना हो, हमारा कोई ऑफिशियली उनसे अटैचमेंट ना हो। और ये जो गिफ्ट्स हैं वेडिंग्स में, एनिवर्सरीज, फ्यूनरल्स, रिलीजियस फंक्शंस, ऐसी जगह से एक्सेप्ट किए जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए शर्तें हैं कि किससे एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं और किससे कर सकते हैं। और एक नियम यह भी है कि कोई भी गिफ्ट आप एक्सेप्ट कर रहे हैं पच्चीस हज़ार से ज़्यादा की वैल्यू का, तो उसको आप गवर्नमेंट को रिपोर्ट करेंगे। तो ये पॉइंट यहाँ नोट करने वाला है, पच्चीस हज़ार का लिमिट है, पच्चीस हज़ार से ज़्यादा का कोई भी गिफ्ट होगा गवर्नमेंट को रिपोर्ट करना ज़रूरी है, मस्ट है। अभी जो आपको रूल्स मैंने बताए वो थे एथिकल रूल्स, अब हैं प्रोबेशनर्स के लिए। पहली बात, प्रोबेशनर्स का ट्रेनिंग होता है दो साल का, दो साल तो प्रोबेशन पे रहते हैं, इनका ट्रेनिंग होता है दो साल के लिए। इसके बाद एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम के बाद इनको मिलता है कंफर्मेशन। और जब तक ये ट्रेनिंग पर होते हैं उस टाइम इनको फिक्स्ड सैलरी मिलती है, ट्रैवल अलाउंस मिलता है, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये नहीं मिलता है। ऑफिशियल कार नहीं मिलती उनको, वीआईपी नंबर प्लेट नहीं मिलता है जो कि कंफर्म्ड जो सिविल सर्वेंट होता है उसको मिलता है। ऑफिशियल एकोमोडेशन भी नहीं मिलता है, कोई ऑफिशियल चैम्बर विद स्टाफ, कोई पर्सनल स्टाफ नहीं होता है और कोई कांस्टेबल भी साथ में नहीं होता है। कांस्टेबल कंफर्म्ड होते हैं, उनको कांस्टेबल मिलता है, साथ में चलते हैं। आपने ये चीज़ जो है ऑब्जर्व की होगी कई बार। इस 1954 के रूल नंबर 12 में डिस्चार्ज करने की जो भी सर्कमस्टेंसेस हैं वो मेंशन की गई हैं। कोई भी प्रोबेशनर होगा उसको डिस्चार्ज किया जा सकता है ट्रेनिंग के दौरान ही। अगर अनसूटेबल पाया गया सर्विसेज के लिए, wilfully neglecting her probationary studies और ड्यूटीज़, अपनी ड्यूटीज़ या स्टडीज़ को जो है विलफुली जानबूझकर अगर वो निगलेक्ट करते हुए पाए गए, या qualities of mind and character में डिफेक्ट पाया गया, इस तरीके की चीज़ें की जो कि एक सिविल सर्वेंट को नहीं करनी चाहिए, तो इस तरीके की कुछ कंडीशंस हैं और उनमें इंक्वायरी के बाद ये चीज़ें जो गवर्नमेंट पैनल बनाती है, इंक्वायरी होती है और फिर जो है नोटिफिकेशन जारी किया जाता है डिस्चार्ज करने का। ये जो प्रोबेशनर होगा उसके लिए डिस्चार्ज शब्द इस्तेमाल करते हैं। ओके, जो कंफर्म्ड कैंडिडेट है सर्विसेज से उसको भी जो है हटाया जा सकता है, लेकिन वहाँ डिस्चार्ज शब्द का इस्तेमाल नहीं होता, वहाँ होता है डिसमिस। डिसमिस किया जाता है जो कंफर्म्ड सिविल सर्वेंट होता है। अब एक और फैक्ट की बात, 1995 से 27% रिजर्वेशन मिला ओबीसी कैटेगरी को, और 2006 से फिजिकली हैंडीकैप्ड को 3% का reservation general OBC SC ST ये चारों ही कैटेगरीज में अवेलेबल है। मैडम ने इस्तेमाल किया इसका ताकि इसका फ़ायदा उठाया जा सके। दूसरी बात, ओबीसी कैटेगरी के लिए एलिजिबल थी नहीं क्योंकि इनके parents well to do family से हैं, अच्छा पैसे वाली फैमिली से हैं। तो जो 8 लाख की लिमिट है कि 8 लाख से नीचे नॉन क्रीमी लेयर, 8 लाख के ऊपर क्रीमी लेयर, तो ये क्रीमी लेयर में आते हैं। इन्होंने ओबीसी का सर्टिफिकेट नॉन क्रीमी लेयर का लगाया, ये इन्होंने उल्लंघन किया। अब इन पर सरकार ने एक पैनल बना दिया है जांच का, वो रिपोर्ट सबमिट करेगा अगले 2 वीक में, और रिपोर्ट के आधार पर गवर्नमेंट निर्णय लेगी कि इनको डिस्चार्ज किया जाएगा या नहीं। अगर पाया जाता है कि इन्होंने ओबीसी और फिजिकली हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट्स ये फॉल्सीफाइड हैं, यानी फर्जी तरीके से लगाए गए हैं, तो इनको सर्विस से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.